आम्रो शरीर भित्र योटा साइलेंट वार चली रहेको छौ। आम्रो आखाले देखने नसकीने बैक्टेरिया जस्ता माइक्रोस्कापिक और्गैनिजम र तीनियर लाई फाइट गरना आमीले खाने एंटिबाइटिक्स बिचको सिक्रेट वार। जुन आमीलाई था चाही नकी आमी आरी रहेका चाहू बने रहेका आमीलाई इंफेक्शन वा बिरामी बनावने जम्स आज वंदा भोली पार्फुल नो दाईशन। रेसिस्टेंस बनो लेशन। आम्रा आउसदी जस्ते एंटिबाइटिक्स अरू थी बैक्तेरिया वा जम्स अगा फाइट गरना शक्किट वहेका चाहू आमी एस्तो पोईट मा आईशाहेका चाहू जहां त्यो माइक्रोस्कोपीक जम्स लाई ट्रीट गरने आउसदी आई ट्रीट गरने शक्दे न। इम्याजिन गरनोस कि तपैलेवडा सानो इंफेक्शन बायो रत्यों इंफेक्शन को संसार मा आउसदी नहीं चाहिन। जुन एंटिबाइटिक ज्यान बचाहू ना बनाईएगो थियो आज ते एंटिबाइटिक ले हजारों लाखों ज्य एंटि माइक्रोवेल रेसिस्टेंस मा जाना मंदा पहिले आमीले बुजाऊ माइक्रोप्स को बारे माँ माइक्रोप्स बनेको माइक्रोस्कोपिक अर्गानिजम छो जसला आमरो आखाले देखना सकते न। माइक्रोस्कोपिक बहे पनी माइक्रोप्स ले इकोसिस्टम र आ आम्रो जीवन मा ठुलो इंपाक्ट पाली रहेक होंच माइक्रोब सिंगल सेल वा सेल को कोलोनीमा होंच जाम्स जदातते होंचन आवा पानी माटो आम्रो सरीर वीत्र बाहीर जदातते बैक्टेरिया फंगाई वाहीरस रव पारासाइट्स जाम्स का टाइप सुन आप्टेरिया बाही बैक्टेरिया बैक्टेरिया बीना आम्रो अस्तित्तव नईच तो रा आमफुल बैक्टेरिया ले बने इलनेस रा इंफेक्शन गरने काम गर्छा जस्ताई शोर थ्रोट, यूटिनरी ट्राक इंफेक्शन, निमुनिया, एर इंफेक्शन, फूड पोईजिनेंग, टूबर क्लोसिस, गुनोरिया आधी बैक्टेरियल इंफेक्शन ले गरद फंगाई ले उने इंफेक्शन ट्रीट गरना एंटी फंगल्स यूज गरिन्छा तेस्ताई वाइरस अरू बैक्टेरिया बन्दा पनी साना उंचान र ओस्ट बोडिमा मात्रे सर्भाइव गरना सक्षान उस्फुल बैरस चाई मेडिकल ट्रीटमेंट्स, जीन थेरापी, बैक्शिन्स बनाउन आदीमा प्रएग उन्छा र आमभूल वाइरस ले जाई बिविन्ना कंडिशन अरू जास्ते हैं एचाईवी, इन्फ्लोएंजा, एबोला वाइरस अरू उन्ने गर्छा एपिडेमिक्स र पैंडेमिक्स अरू आमभूल बैरस ले ने गर्ने गर्छा वाइरस ले उन्ने इल्नेस मिनिमाईज गरना एंटी बाइरल्स यूज गरिन्छा। सिमिलर्ली उस्फुल पैरसाइट्स ले पैरसितिक वाक्षिन्स, बायलोजिकल कंड्रोल र बायोडावर्सिटी कंड्रोल गर्ना काम गर्छा बने आमभूल पैरसाइट ले योटा पैरसाइट जसतो माईक्रोब्स ले उन्ने इन्फेक्षन, इल्नेस वा डिजीज लाइक कंड्रोल वा ट्रीट गर्ना एंटी बायोटिक्स, एंटी वाइरल्स, एंटी फंगल्स र एंटी पैरसितिक और थाथ एंटी माईक्रोबियल्स को प्रहेक गरिन्छा। एंटी माई 1908–1908 AD अगी- Material in्facekins को ट्रेट्मेंट संभम नाई थिया न एदी कसलिए ? बैक्टेरियल इंफ्रेक्शन्ज अस्ताई ? निमोनिय लाक थे वनने इसको ट्रीट्मेंट नाई थिये न अथवा वननो प्रपर ट्रीट्मेंट थिये न जसले गरदा त्यों इंफेक्शन सिधाई प्राण गाता कुन थे हो तर नाइटीन ट्वेंटीएट एडी मां एलेक्जेंडर फ्लेमिंग ले पहिल्यों एंटिबाइटिक पेनिसिलिन पत्ता लगाए तर नाइटीन थर्टीज मां कमर्शियली एंटिबाइटिक्स बनन थाले इस पची फ्लेमिंग को त्यों एंटिबाइटिक को आभिसकार युमानिटिको लागी बर्दान शरह बयो इस पची कईली उपचार हुने नसकने बनियेका रोग अरुग आउसदी बनन थाले एंटिबाइटिक्स एंटिफंगल एंटिपारसेटिक्स एंटिबाइटिक्स एंटिबाइटिक्स एंटिफंगल एंटिपारसेटिक्स एंटिबाइरल शरू बिस्तारह बनन थाले एंटिबायाटिक रेजिस्टेंस बाड़ा बुझाँ एसको बारे यो योटा आमफूल बैक्टेरिया हूँ एसले आमरो बड़ी मां इन्फेक्शन वा इलनेस फईलाउँच रजबा आमी मां तेस्तो इन्फेक्शन हूँच आमी आउसदी खान्षों और थाथ एंटिबायाटिक खान्षों अब यो एंटिबायाटिक ले आमरो शरीर भीत्रको बैक्टेरिया लाई मार ना थाल्छ तरह केही बैक्टेरियाले नाचुरल्ली आफूमा योटा रेसिस्टेंस बिल्ड़ अप गरदे जान्छ सजीले बनना परदा बैक्टेरिया म्यूटेट गरे रा एंटिबायाटिक बन्दा पनी स्ट्रॉंग हो दे जान्छ वा रेसिस्टेंस बढ़ाऊ दे जान्छ जसले गरदा बैक्टेरिया आरगा अगाडी एंटिबायाटिक ले काम नाई गरदे नुन पहिले ते ही डोज ले काम गरते भने अवँ एंटिबायाटिक को डोज बढ़ाऊ दे जान्दो परने उन्छ या सरीने एंटिबायाटिक को प्रएक ले गरदा बैक्टेरिया ले फेरी रेसिस्टेंस बढ़ाऊ दे जान्छ और अजय श्ट्रॉंग होदे जान्छ रो एस लाई नाई एंटिबायाटिक रेसिस्टेंस बनिन्छा रो एस तो मायक्रोब्स अरू लाई शुपर वक्स बनिन्छा जब 1930 माँ पईलो एंटिबायाटिक बनियो र प्रोयक उन थालियो तेसको दसकों पची 1940 र नाईटिबायाटिक ले काम गर्ना छोड़े पची बल्ला एंटि मायक्रोबियल रेसिस्टेंस को बारे माँ पत्ता लागियो यहां एर्दा पेनिसीली 1941 माँ रिलीज भाय को थियो अब तेसको ठीक एक बर्षको प्रोयक पची नहीं एंटिबायाटिक ले काम गर्ना छोड़े र नया बैक्टिरिया को बेरियेंट निस्क्यों तेसरी नहीं समय समय मा नया बेरियेंट्स बंदाई जान्चन अचिल्लो समय मा एसको टाइम फ्रेम अजे घटी रहे को छो जस बैक्टिरिया एको रेसिस्टेंच बढ़ाऊं दे गवाएको छो अमिले घाने एंटिबायाटिक्स ले गर्दा बैक्टिरिया ले कासरी रेसिस्टेंच बढ़ाऊं शन्ता एहां यरों बैक्टिरिया ले एंटिबायाटिक्स ले कासरी फाइड गर्शन बने रा यो बेक्टेरिया बाट बहुम्ट चेंज गहर होंगने हमाने चेंज पूंटीन्छ रुच yn प्रएक्ट गरे रुच। ब्हक्तिर्यायले आंटिबायातिक्स देस्ट्रोय गरती ज़स। उन्चैंगुने अन्टिबायातिक बैक्टिरियमाई स्पसिटिक पाट के लाई।वाई देस्टोय करना बनाए य। तो, र अन्टिबाइकले थीकले तुछ टार्गेट लाई देस्टो ही गरना ना पांगा झांगा युदरी, युदर्फ को सफ़गो तियुक लीकद भीचले होलween आएमार बर्दय जानुका कारण रुख यह की होँथ इनद इंफेक्सियस ब्यक्तियर्या गो रेसिस्टेन्स बर दाई जान सँ अनटीबासे लिना लिना धिनदाई थोड़ वनेnes एंटिबाइटिक्स को केस मां आफाइले आउसादी की नेरा खाये वन्ने तेसले और को समस्या निम्द्याउँश अज अईलेगो समय मां सुसल मेडिया मां ओपनली मेडिसिन्स हरू के उदा के खाने वन्नेरा लेखेको बनी पाईँश त्यो एकदम गलत हो गूगल गरे रा आफाइले मेडिसिन्स हरू लिनु बने उदाइना आमी आफाइले प्रेस्क्रिप्शन बिना एंटिबाइटिक्स हरू की नेरा प्रयक गर्नु उदाइना वा फार्मेसी अरूले एंटिबाइटिक्स प्रेस्क्रिप्शन बिना बेच नहीं उदाइना पनि यो बड़ी रहेगो छो और गो चैंई ए हस्पिटल अरुमा इंफेक्शन क्रोल पूर वाये गाले पनि AMR बड़ी रहेग चो अथाहागा बन Whenever AMR foily रहेग चो रए योटा देरे resistance भआये को बैक्टिरियाले थोरे resistance भआयेको बैक्टिरियालाइ resistance पनी ट्रांस opens Holocaust版 जस्ते neseta genetic material सरु ट्रांसफर गरेर ौudas है mutations बब यह उटा मार्चे बाठ औरको मार्चे मार्च आमिनेशन बयर रेसिस्टेंज— सज्जिलाईग रांस्फर् हुना शक्ष। जबस रेक्टियर्याइक, रेसिस्टेंज भरदाई जाँच। तु बच्टियर्या को अज। श्ट्रॉंगर भेरेण शरुपनी बंदाई जाँच। नया वेरियन को बैक्टेरिया वा इन्फेक्शन अरो, इन्वायरमेंट, एयर, फूड बार्टा जथा आता तै सजीले इस्प्रेड हुँँँँच रो एयमार ले कुने सिमीद देश वा सिमीद एज ग्रोगो मानचेला असर गर देना एतो युडा ग्लोबल इस्प्रेड हो इसले संचार भरी असर गर्छा एयमार को अलको कारण एग्री गल्चर मां एन्टिबाइटिक्स को जथा भावी प्रयक पनी हो जस्ते आमीले खाने कुरा आरू तरकारी मासु फोल्फुल आदी अरू उत्पादन गर्दा एंटिबाइटिक्स को गलत प्रयक प्रयक ले जस्ते पोल्ट्री मां रोग अरू रोक ना हुआ सानो समय में देरे प्रोड़क्शन गर्दा गलत तरीकाले एंटिबाइटिक्स यूज भाई रहको उन्छा एग्री गल्चर मां एंटिबाइटिक्स को जथा भावी प्रयक ले गर्दा पनी एम्र डिरेक्ली आमीमा स्प्रेड होना देरे मदत भाईको छा ट्रीट्मेंट क सेकेंड वा थर्ड लाइन ट्रीट्मेंट चाहिने भाई अब पेसेंट को ट्रीट्मेंट मां एंटिबाइटिक को सिधे आयर डोज को यूज भाई पची ओर्गन फेलियर न लामा समय समय रिकोबरी ना उने जासा साइड इफेक्ट चाहुता अबस्चे ने उन्चन को यूटा इस्तो टाइम आउचा तब कुने बने एंटिबाइटिक से काम ने गर देना रा इस्तो वाई मां जो सुके बाई पनी एम्र को असर सबयले बोगने पर्शा बांचे जनावर रब बोड बीरामा इसले ठुलो इम्पाक्ट पार्शा आजा बंदा 90 वर्शा गाड को अनि ट्रीट्मेंट को समय मां एंटिबाइटिक को कॉर्स कम्प्लीट गरनो पर्शा जसले रेजिस्टेंस बढ़ना दिदाइन युडा मांचे बाटा औरको मांचे मां रेजिस्टेंस स्प्रेड उन न दिन प्रपर आइजिन जसले एंड़ वासिंग, सैनिटेशन, कम गरी दाइचा, औरको बनेको सेल्फ मेडिकेशन रोकनु पर्यों, इसको बारे मांपने आमीले पहिले डिसकस गरी छक्यों, एंटिमाइक्रोबियल रेसिस्टेंस को बारे सर्कार रा अथिरिटी ले प्लान्स रा पॉलिसीज बनोने पर्शा, यो बिना अरु सबय कुर आरु इनेफिक्टिव हुन्छन, जस्ताई एल्थ केर, एग्रिकल्चर, वेटनरी सेक्टर मां एंटिमाइक्रोबियल्स को प्रप्पर गाइडलाइन्स रा मोनिटरिंग उन्नु पर्यों, एंटिमाइक्रोबियल्स ता प्रेस्क्रिप्चन बिना बेचनाई नाउने र इस चक्यों, तर आमी बने एस विश्यमाँ देराईने पचिस हों, र एसका कॉंसिक्वेंचेस र कोस्ट आमरो देशले दान्न पनी मुश्किल पर्षा, जस्ते गर्दा बविश्यमाँ सबय बन्दा देरे असर आमरो देशले बगुनु पर्षा, यू एसमाँ 2019 माँ 2.8 मिलिय तिती धेरे एसको इम्पाक्ट रू मिनिमाईज गरना सकिन्छा, अंते मा आयरा सबय खुरारू यह आयरा जोडिन्छा, जती धेरे अवेर्नेस भयो तिती नही समस्या को समाथान सजीलो हुन्छा, र आमीले वीडियो बनाउनुको आसा बनी ते हो, जती सब्दो एंटी मा झाल